Hello friends, welcome to my channel, this is Subhasis. आज हम लोग बजट डे के ऊपर डिस्कशन करने वाले हैं, किस तरीके से मोमेंटम रहेगा तो हम लोग प्लान कर सकते हैं। बजट वेडनेसडे को आने वाला है, थर्सडे एक्सपायरी है, तो बहुत इंटरेस्टिंग होने वाला है। एक पॉइंट हमेशा ध्यान में रखो, जितने लोग बिगनर्स हो, फ्रेशर हो, don't try to trade in budget, क्योंकि उस टाइम पे बहुत ज़्यादा वॉलेटिलिटी रहेगा, कोई फ़ायदा नहीं होगा। आप भले सही डायरेक्शन डायरेक्शन पे हो, आपका एसएल बहुत बड़ा होगा या फिर वॉलेटिलिटी कारण एसएल हिट होगा, फिर आपको साइकोलॉजी इशू आएगा। इट्स ऑलवेज बेटर कि नहीं आप ट्रेड ही मत करो। क्यों मैं ये रिकमेंड कर रहा हूँ? क्योंकि इट्स ए इवेंट, आपको जानना जरूरी है। अगर आपको स्टॉक मार्केट में Trading करियर बनाना है, जानना जरूरी है। अगर आपको लग रहा है कि नहीं आप Trading कर सकते हो या फिर एक दो महीने का आपका एक्सपीरियंस है, एक साल का एक्सपीरियंस है, तो मैं जनरली क्या प्रीफर करता हूँ, लेट्स से लास्ट ईयर आपका अगर कुछ प्रॉफिट है, उसका प-, एक परसेंट, दो परसेंट या पाँच परसेंट प्रॉफिट का या दस परसेंट प्रॉफिट का आप यूटिलाइज कर सकते हो। अगर हुआ ठीक है, नहीं हुआ तो ये इफेक्ट नहीं करना चाहिए। तो बिगनर लोगों को मैं रिक्वेस्ट करूंगा कि नहीं एक या दो क्वांटिटी मैक्सिमम ट्राई करना, उससे ज़्यादा मत प्लान करना, क्योंकि साइकोलॉजी इशू बहुत ज़्यादा आने वाला है। ये क्यों होगा वॉलेटिलिटी, मैं आपको बता रहा हूँ। जनरली क्या होता है, न्यूज आते रहते हैं तो वॉलेटिलिटी होता रहता है। एंड सेकंड थिंग, ये तीन दिन लोगों ने मिस, जितने लोगों ने किया है उन लोग अभी वेट कर रहे हैं कि नहीं बजट आएगा तो हम बड़ा पैसा कमाएंगे, क्योंकि मार्केट में इतना बड़ा ट्रेंड मिस हुआ है। उन लोग बस वेट कर रहे हैं कि ठीक है बजट आएगा तो हम बड़ा पैसा बनाएंगे, मार्केट ट्रेंडिंग हो जाएगा, ये मिस हुआ है हम बजट डे पे पकड़ लेंगे। तो ये गलती के कारण, ये सोच के कारण बहुत सारे लोग पैसा डालने वाले हैं और ये बहुत इशू क्रिएट करने वाला है। ये बजट डे से पहले मतलब आ चुका है, मार्केट नीचे आ चुका है, आईवी ऊपर जा चुके हैं, तो वॉलेटिलिटी होने वाला है। तो इट्स ऑलवेज बेटर कि नहीं इनिशियल स्टेज में इसको अवॉइड कीजिए। हो सकता है आपको एक्सपायरी पे ज़्यादा अपॉर्चुनिटी मिले रादर देन बजट डे पे। आई होप ये पॉइंट आपको समझ में आ गया होगा। मेरा कहने का मतलब यही है कि नहीं रिस्क इतना ही लो जितना आप सहन कर पाओ या फिर नेक्स्ट डे या फिर तीन महीने तक ट्रेड कर पाओ। ये ना हो कि नहीं आपने रिस्क ले लिया और लॉसेस हो गया, फिर दो तीन महीने Trading बंद कर लिए, फिर उसके बाद फिर से पैसा लेके आ गए, इससे कभी आप ग्रो नहीं कर पाओगे। इट्स ऑलवेज बेटर कि नहीं अगर आज लॉसेस होता है तो कल के लिए भी पैसा होना चाहिए, दो तीन महीने के लिए पैसा होना चाहिए ट्रेड करने के लिए। तो क्वांटिटी ऑलवेज लेस। अगर आप एक्सपीरियंस्ड हो तो फिर आप थोड़ा सा आपका प्रॉफिट्स के ऊपर रिस्क ले सकते हो। आई होप ये पॉइंट आपका क्लियर हो गया होगा। तो सिंपल अभी मैं आपको एक काम करता हूँ, प्रीवियस, uh, एक्सपायरी डे के 15 मिनट्स का मैं चार्ट, चार्ट्स डाटा आपको दिखाता हूँ, सो दैट आपको एक आइडिया होगा लास्ट पाँच छः साल में मार्केट कैसे बिहेव किया है। फिर वीडियो के एंड में मैं आप लोगों को सेटअप भी बताऊंगा किस तरीके से मैं प्लान कर रहा हूँ और आपका प्लान ऑफ एक्शन क्या होना चाहिए एंड हम लोग क्या एक्सपेक्ट कर सकते हैं और वहाँ पे अपॉर्चुनिटी कैसे मिल सकता है। तो चलिए, और फिर चार्ट पैटर्न भी देखेंगे, यानी कौन से चार्ट पैटर्न बनने से एक अच्छा अपॉर्चुनिटी हम लोग को मिल सकता है। यहाँ पे अगर देखेंगे 2018 का अगर आपको यहाँ पे डाटा दिख रहा होगा तो यहाँ पे स्क्रीन पे मैंने 2018 का फर्स्ट फरवरी का डाटा यहाँ पे मैंने आपको दिखा रहा हूँ। यहाँ पे अगर देखेंगे मार्केट ओपन हुआ, नीचे गया, यहाँ पे गया, ऊपर गया, फिर नीचे गया, that means it's a complete volatility day. उसके बाद का दिन थोड़ा ट्रेंडिंग था, लेकिन ये दिन कंप्लीटली वॉलेटिलिटी था। ये आपको समझ में आ गया उस दिन किस तरीके से वॉलेटिलिटी हो सकता है। ये 2018 का था। मैं आपको चार्ट दिखा रहा हूँ सो दैट कि नहीं आपको एक फेयर आइडिया हो किस तरीके से प्लान हो सकता है। 2019 अगर देखेंगे मार्केट ओपन हुआ, थोड़ा सा साइडवेज किया, ऊपर गया, फिर नीचे गया, क्लोजिंग दिया। That means कहीं ना कहीं यहाँ पे भी वॉलेटिलिटी थी। ये आपको क्लियर हो रहा होगा। थोड़ा सा चार्ट आप ध्यान में रखना किस तरीके से मार्केट मूव कर रहा है। फिर मैं आपको बताऊंगा कि नहीं ये प्रीवियस एनालिसिस के हिसाब से, हिस्टोरिकल डाटा के हिसाब से क्या आपका प्लान ऑफ एक्शन होना चाहिए। 2000 अगर 20 देखेंगे, यहाँ पे आपको दिख रहा होगा मार्केट ऊपर गया, फिर नीचे गया, समवेयर अराउंड यहाँ पे। तो यहाँ पे भी कहीं ना कहीं थोड़ा सा वॉलेटिलिटी आपको दिख रहा होगा, लेकिन सेकेंड हाफ के अंदर एक ट्रेंडिंग रहा, सेकेंड हाफ में एक अच्छा ट्रेड मिला यहाँ पे। अगर हम लोग 2021 का देखेंगे, 2021 का वॉलेटिलिटी नहीं थी, मार्केट ऊपर गया, उसके बाद एक ब्रेकआउट हुआ और सेकेंड हाफ के अंदर मोमेंटम रहा। That means तीन चार साल में अगर हम लोग देखेंगे मार्केट वॉलेटिलिटी तीन बार हुआ है एंड उसके बाद कुछ ट्रेड में यहाँ पे भी अगर देखेंगे लास्ट ईयर अगर हम लोग देखेंगे बजट पे मार्केट गिरा था, उसके बाद फिर रिकवर हो गया, ऑलमोस्ट सेम डे पे क्लोज हुआ। That means एक मतलब वॉलेटिलिटी डे था, कुछ ज़्यादा ट्रेंडिंग मार्केट नहीं था, Intraday में मूव थे लेकिन इतने लोग प्रॉफिट नहीं काट पाए होंगे। इन इन द एंड में इधर थोड़ा बहुत लॉस या फिर सेम प्लेस पे क्लोज हुआ है। तो ये सारे चार्ट देखने के बाद आपको एक पॉइंट समझ में आ रहा होगा कि नहीं कहीं ना कहीं मार्केट आपको दिख रहा होगा। चलिए मैं आपको बताता हूँ किस तरीके से हम लोग ट्रेड प्लान कर सकते हैं। आपको दिख रहा होगा एक ट्रेंडिंग भी हो रहा है, ट्रेंडिंग यहाँ पे हुआ, फिर ऊपर की तरफ ट्रेंड हुआ। अगर आप यहाँ पे बाई कर लेते अच्छा प्रॉफिट होता है, यहाँ पे कहीं पे सेल किए होते तो अच्छा मतलब एक प्रॉफिट होता नीचे की साइड। अगर हम लोग 2018 फिर से देखने की कोशिश करेंगे, कहीं ना कहीं यहाँ पे एक ट्रेंड था, फिर यहाँ पे एक ट्रेंड था, मॉर्निंग आवर में ट्रेंड कहीं नहीं था, ये आपको दिख गया होगा। इवन 2019 में भी सेम सिनेरियो था, मॉर्निंग में कहीं ट्रेंड नहीं था, सेकेंड हाफ में एक ट्रेंड था, फिर नीचे की तरफ। That means एक आपको हिंट मिल रहा होगा कि नहीं किस तरीके से मार्केट प्ले अराउंड होता है। और नीचे की तरफ आप टाइम स्टैम्प देख सकते हो, बारह बजे के आसपास ये सारे चीज़ें हो रही है। 2020 अगर देखेंगे सिमिलर मॉर्निंग आवर में कुछ मोमेंटम ज़्यादा नहीं था, पोस्ट 12 अगर देखेंगे थोड़ा सा वॉलेटिलिटी या फिर ट्रेंडिंग मार्केट स्टार्ट हुआ। That means आपको एक हिंट मिल गया होगा मार्केट किस तरीके से बिहेव कर सकता है। सिमिलर यहाँ पे 12 बजे के बाद अगर आप लोग देखोगे एक ट्रेंडिंग मार्केट था, उससे पहले कुछ खास मूव नहीं था, एक रेंज के अंदर ट्रेड कर रहा था 100-200 पॉइंट। That means 90% time जब भी ये मतलब बजट डे आता है 12 बजे से पहले आपको एक ट्रेंड मार्केट नहीं मिलता है। ये हिस्टोरिकल डाटा हम लोगों ने देख लिया है। That means आपका प्लान ऑफ एक्शन क्या होना चाहिए। फर्स्ट थिंग मैं आपको एक पॉइंट बताता हूँ कि हमेशा मार्केट के प्रोस्पेक्टिव से सोचो कि नहीं मार्केट कैसे रिएक्ट करेगा। मैंने आपको बताया था कि नहीं जिस हिसाब से आईवी 15 के नीचे है ये बजट के आसपास नहीं होता, बजट के आसपास 15, 16, 20 इस तरीके का होता है आईवी, क्योंकि अनसर्टेनिटी रहता है। जहाँ पे अनसर्टेनिटी रहता है, वॉलेटिलिटी रहता है, वहाँ पे आईवी स्पाइक करता है, क्योंकि लोग कंफ्यूज रहते हैं कहाँ पे मूव करेगा। इमेजिन करो अगर आईवी 12, 13 जिस तरीके से 5-6 दिन नीचे चल रहा था, 12-13 रहता, एट द मनी पे अगर 200-300 रुपये होता तो लोग ईजिली आके यहाँ पे क्या करते हैं एक्सपायरी डे पे कॉल भी बाय कर लेते, पुट भी बाय कर लेते, क्योंकि 200 200 300 300 रुपए है तो कहीं पे भी 500 रुपये भी मूव करे तो उनको पैसा मिल जाएगा। इसके लिए जनरली क्या होता है एट द मनी पे प्रीमियम बढ़ जाते हैं और हर एक प्रीमियम थोड़ा सा बड़ा रहता है, क्योंकि यहाँ पे डायरेक्शनल मूव के लिए लोग प्लान करते हैं, सोचते हैं कि नहीं बड़ा मूव होगा तो आईवी थोड़ा सा बढ़ता है। और आईवी बढ़ने के कारण थोड़ा सा जनरली क्या होता है प्री Budget से पहले थोड़ा सा मार्केट गिरता है, जैसे यहाँ पे आप लोग देख रहे हो कि नहीं एक शार्प सेल ऑफ आया, उसके कारण आईवी आप देख रहे हो सत्रह सत्रह अठारह अठारह परसेंट मार्केट ऊपर की तरफ मूव रहा है, जबकि ये बारह तेरह रुपये में चल रहा था ये फेज के अंदर। That means ivy बढ़ा हुआ है, प्रीमियम बढ़े हुए हैं। और ये रिलीज कब होगा? जब मार्केट में न्यूज़ के कारण हम लोग का आईवी बढ़ा हुआ है, ये रिलीज तब होगा जब ये एक बार न्यूज़ आउट हो जाएगा। That means आप एक ट्रेंड देख चुके हो मार्केट के अंदर 12 बजे से पहले जब आपका अनाउंसमेंट चल रहा होगा सीतारमन जी, क्योंकि अभी दो चीज़ें मार्केट को आ, मतलब नीचे लेके आ रहा है। एक रिपोर्ट आया यूएस से, हो सकता है इंडिया के अंदर एक रिपोर्ट आए जो मार्केट को ऊपर लेके जाए। तो ये डिपेंड करेगा हम लोगों के लिए किस तरीके से क्या हम लोगों का प्ले राउंड होता है। Budget क्या आएगा नहीं आएगा ये गूगल जाके आप लोग कर सकते हो क्या र्यूमर्स है, लेकिन मैं प्राइस के ऊपर बता रहा हूँ क्योंकि एज ए ट्रेडर मैं Trading करने वाला हूँ। ये सारे न्यूज़ डाटा पॉइंट आपके काम ज़्यादा नहीं आएंगे अगर आप ट्रेड नहीं करोगे। एज ए अंडरस्टैंडिंग के लिए Budget क्या है, आपको कितना हेल्प होगा, ये सारे चीज़ें आपको बाद में काम आएगी। लेकिन अगर आज पर Trading ये एक पॉइंट काम आएगा आपको कि नहीं 12 बजे तक मार्केट एक साइडवेज हो सकता है या फिर जहां से ओपन हुआ था वो लेवल टेस्ट कर सकता है। तो सिंपल अगर आपको ये पता है तो आप क्या प्लान कर सकते हो, 12 बजे से पहले कोई भी बाइंग पोजीशन मत बनाना। अगर आप Option buying करने के लिए प्लान कर रहे हो कि नहीं हाँ चलो कुछ क्वांटिटी हम बाई करेंगे ट्रेंडिंग मिलेगा, तो 12 बजे से पहले बाई मत करना क्योंकि आईवी बढ़े हुए होंगे। It's always better 12 बजे तक वेट करो। उसके बाद 12 बजे का कैंडल 15 मिनट मतलब 11:45 से लेकर 12 बजे का कैंडल 15 मिनट का हाई लो एक मार्क कर लो। उसके बाद अगर ब्रेकआउट देता है आप ट्रेड प्लान कर सकते हो। इससे पहले इधर आप Straddle बना सकते हो। Straddle Straddle में सबसे ज़्यादा पैसा मिल सकता है। क्यों मैं बोल रहा हूँ, अगर मार्केट ऊपर जाके नीचे क्लोज होता है एंड उसके बाद न्यूज आउट हो जाता है, उसके बाद आईवी अगर रिलीज हो जाते हैं, प्रीमियम डीके अगर हो जाते हैं, तो यहाँ पे एक प्रॉफिट मिलने वाला है। स्ट्रैडल्स को सबसे ज़्यादा प्रॉफिट मिलता है। उसके बाद 12 बजे के बाद ये Straddle आपका ओवर हो जाना चाहिए। उसके बाद आप फिर ट्रेंडिंग के लिए प्लान कर सकते हो। अगर इमेजिन करो 12 बजे का कैंडल 11:45 से लेकर 12 बजे का कैंडल अगर ब्रेकआउट या ब्रेकडाउन हो रहा है, वहां पे एक ट्रेड आप प्लान कर सकते हो और आपका stop loss risk to reward same candle का one is to two, one is to three ये होना चाहिए। इमेजिन करो कि ना आप अगर Straddle बना रहे हो, एक या दो लॉट प्लान कर रहे हो, मेरे हिसाब से 100 से 150 पॉइंट का मैक्सिमम एसएल रखना, क्योंकि इतना ही मिल सकता है आपको सौ डेढ़ सौ पॉइंट का टारगेट, सौ डेढ़ सौ पॉइंट का एसएल टारगेट। एंड उसके बाद अगर आप ट्रेंडिंग प्लान कर रहे हो 12 बजे के बाद, इमेजिन करो कि नहीं 12 बजे के बाद, चलिए हम लोग एक बार और कोई भी 2019 का पकड़ते हैं। यहाँ पे अगर हम लोग देखेंगे 12 बजे, यहाँ पे आप लोगों को दिख रहा होगा समवेयर अराउंड ये 12 बजे का कैंडल था। अगर ये ब्रेकआउट देता है हम लोग यहाँ पे बाई प्लान कर सकते हैं और सेम कैंडल का वन इस टू टू आप लोग प्लान कर सकते हो। उसके बाद आपको दिख रहा होगा यहाँ से रिवर्सल आ रहा है, ये आपको फाइव पी एम में मिल जाएगा। हाँ, और एक पॉइंट ये आपका क्लियर हो गया कि नहीं 12 बजे तक कुछ मूव ज़्यादा आता नहीं है, तो मैं, आप ज़्यादातर क्या प्लान करना, Straddle प्लान करना।
जब आपका न्यूज़ खत्म हो चुका होगा उसके बाद एक ट्रेंड जनरली स्टार्ट होता है, और जहाँ पे न्यूज़ खत्म हो जाएगा उसके बाद 12 बजे के आसपास अगर आप एक रेंज बना ले रहे हो, उसके बाद ब्रेकआउट पे ट्रेड कर रहे हो, हो सकता है आपको वन इस टू थ्री यहाँ पे मिल जाए। और एक पॉइंट मैं आपको बताना चाह रहा हूँ कि नहीं, एक पॉइंट ध्यान में रखो, फाइव पी एम में बहुत अच्छा काम कर सकता है उस दिन। क्यों काम करेगा? क्योंकि जनरली अगर मार्केट वॉलेटिलिटी ऊपर नीचे होगा तो जनरली कहीं ना कहीं आपको ट्रेड दिख जाएगा। यहाँ पे ब्रेकआउट दिया ऊपर की तरफ, जब ये यहाँ से रिवर्स हो रहा होगा तो आपको ट्रेड दिख जाएगा, लेकिन अगर पूरा डायरेक्शनल चला गया तो वहाँ पे आपका एस एल हिट होगा। इसलिए मैं आपको बोल रहा हूँ कि नहीं, सारी चीज़ें कैलकुलेट होना चाहिए। अगर आप फाइव पी एम में ट्रेड करोगे दो या तीन एस एल मैक्सिमम प्लान करना, या अगर इसमें ट्रेड करोगे बारह बजे तक एक Straddle स्ट्रैंगल बना लिए, दैट टू कि शॉर्ट Straddle स्ट्रैंगल, उसके बाद बारह बजे के बाद अगर ब्रेकआउट दे रहा है सेम कैंडल के ऊपर तो one is to two, one is to three इस तरीके का प्लान कर सकते हो। अगर टॉप से आपको फाइव पी एम में रिवर्सल देखना है, ये प्लान कर सकते हो विथ स्टॉप लॉस रिस्क। लेकिन एक पॉइंट ध्यान में रखो, मार्केट मूव करेगा तो मैं रिकमेंड करूंगा कि नहीं, अगर आपको ट्रेडर बनना है तो एटलीस्ट एक क्वांटिटी में प्लान कर सकते हो, उससे ज़्यादा मत प्लान करना। मैं इसलिए बोल रहा हूँ कि नहीं, एक पॉइंट ध्यान में रखो, अगर आपको ट्रेडर बनना है कुछ डिसिप्लिन आपको फॉलो करनी पड़ेगी। तो एक क्वांटिटी में बोल रहा हूँ, एक दो प्लान करना, ऐसे नहीं कि आप इमेजिन करो। एक पॉइंट ध्यान में रखो, गैम्बलिंग अगर आप करना चाहोगे कर सकते हो, नो इशू, कोई इशू नहीं है। आप अगर इमेजिन करो एक लाख मेरे पास है, बहुत अच्छा हो जाएगा, मैं एक लाख में लेट से कुछ क्वांटिटी खरीद लिया, एक लाख का पाँच लाख भी हो गया, कुछ इशू नहीं होगा। लेकिन ये सस्टेनेबल नहीं है, ये आप होल्ड नहीं कर सकते। आप एक लाख का पाँच बना लोगे, नो इशू, लेकिन तीन दिन के बाद ये पाँच लाख पूरा चला जाएगा, ऊपर से आपका जो कैपिटल है वो भी चला जाएगा। क्योंकि एज ए गैम्बलर माइंडसेट आप एक जानते हो कि नहीं, एक जगह से अगर प्रॉफिट मिला है उसको, वो सेकेंड टाइम वहाँ पे जाने वाला है। अगर सेकेंड टाइम वहाँ पे जाने वाला है जस्ट because uh, कुछ लक के कारण अगर उसको पैसा मिला है और सेकेंड टाइम वहाँ पे गया है तो हंड्रेड परसेंट आने वाले टाइम में वो लॉस करने वाला है। इसके ऊपर मैं वीडियो बनाऊंगा कि नहीं, किस तरीके से गैम्बलिंग माइंडसेट होता है। हिट द लाइक बटन अगर आपको इसको ऊपर वीडियो चाहिए। इट्स ए बिजनेस, ये हमेशा चलने वाला है। अगर ऐसा इवेंट होता है कि नहीं ये मतलब हाँ साल में एक बार आ रहा है और उसके बाद मार्केट बंद हो जाएगा, कभी नहीं चलेगा, ठीक है, एक दिन आपने कुछ प्लान किया, लेकिन आपका माइंड रुकेगा ही नहीं, आप नेक्स्ट डे फिर से आ जाओगे ट्रेड करने के लिए। लेट से दो दिन आपने पाँच लाख प्रॉफिट कमाया, उससे दो तीन लाख आपने खर्चा किया, दो लाख आपके पास बचा रहा, फिर तीन चार दिन के बाद फिर आओगे ट्रेड करने के लिए और दो तीन लाख जो बचा होगा वो लॉस हो जाएगा। फिर आपको लगेगा कि नहीं हाँ और एक अच्छा न्यूज आ रहा है, मैं प्रॉफिट कमाऊंगा, कुछ रिजल्ट आ रहा है, वहाँ पर फिर आपका पैसा पॉकेट से ही जाने वाला है। तो मेक श्योर कि नहीं गैम्बलिंग की तरह मत सोचना, इट्स एज ए अपॉर्चुनिटी की तरह प्लान करना, तो आपको समझ में आएगा। तो पहला हम लोगों का सेक्शन क्लियर हो गया है कि नहीं, हम लोग एज पर बैक टेस्ट किस तरीके से प्लान कर सकते हैं। पहले बारह बजे तक एक Straddle बना के रखेंगे हम लोग, सो दैट शॉर्ट Straddle, तो सो दैट हम लोग को प्रीमियम डीके का प्रॉफिट मिले। बारह बजे के बाद जो ब्रेकआउट हो रहा होगा वहां पे हम लोग प्लान करेंगे कि नहीं हाँ अगर ब्रेकआउट हो रहा है बाई करेंगे, ब्रेकडाउन हो रहा होगा सेल करेंगे। ये हम लोग का प्लान ऑफ एक्शन हो गया एज पर प्रीवियस डाटा। अभी एज पर चार्ट में हम लोगों का कौन से स्टेज पे होने से मैं ज़्यादा इंटरेस्टेड हूँ या फिर क्वांटिटी कम रख के ही ट्रेड करूंगा, मैं पर्सनल बात, मेरा मेरा पर्सनल व्यू मैं आपको बता रहा हूँ। तो चलिए अभी हम लोग डिस्कस करते हैं किस तरीके से आपको ट्रेंडिंग मार्केट मिल सकता है। तीन पॉइंट के ऊपर ट्रेंडिंग मार्केट मिल सकता है, एसएल हिट हो या फिर शॉर्ट कवरिंग आए या फिर फ्रेश बाइंग आए कहीं से। ये तीन जगह से आप लोगों को फ्रेश बाइंग सेलिंग मोमेंटम आ सकता है। इन दिस करंट स्टेज अगर आप लोग देखोगे, चार्ट अगर रीड करोगे, यहाँ पे शार्प सेलिंग आ चुकी है। Budget कब आने वाला है? दो दिन ट्रेड होगा, वेडनेसडे के दिन Budget आने वाला है, करेक्ट। दैट मीन्स यहाँ पे सेल आ चुका है। अगर इमेजिन करो कि नहीं कल भी एक सेल अप आता है, बहुत बड़ा ना करे कि स्मॉल सा सेल अप आता है, उसके बाद फिर से और एक सेल अप आता है, तो आपको नहीं लगता यहाँ पे ये स्ट्रेच हो चुका है और उसके बाद Budget के दिन हम लोग एक्सपेक्ट क्या करेंगे, बुरा आए अच्छा आए जो भी आए, यहाँ से शॉर्ट कवरिंग होने का चांसेस आर वेरी हाई बन जाता है। ये दो दिन अगर नीचे की तरफ कैंडल बन गए, इस लेवल पे अगर नीचे की तरफ लेट से 40,300 के नीचे कहीं पे बन रहे, तो वेडनेसडे के दिन हम थोड़ा सा एक्सपेक्टेशन ये रहेगा ये ऊपर की तरफ शॉर्ट कवरिंग कर सकता है, ऊपर की तरफ जा सकता है दो दिन के अंदर, इधर एक्सपायरी या फिर Budget डे पे। तो माइंड में ये थोड़ा सा पहले से हो जाएगा कि नहीं हाँ ये शॉर्ट कवरिंग जा सकता है अगर दो दिन नीचे कैंडल क्लोज करता है। दैट मीन्स इमेजिन करो बारह बजे के बाद अगर ये ऊपर की तरफ ब्रेकआउट दे रहा है, थोड़ा सा कॉन्फिडेंस लगेगा कि नहीं ये रिवर्सल आ सकता है, ऊपर की तरफ जा सकता है। आई होप ये पॉइंट आपको क्लियर हो हो गया होगा कि नहीं यहाँ पे कंटिन्यूसली स्ट्रेच हो चुका है, तो डेफिनेटली प्रॉफिट बुक भी करेंगे। इतने सारे लोग शॉर्ट में बैठे होंगे, इमेजिन करो बड़े प्लेयर भी अगर शॉर्ट में बैठे होंगे, उन लोग वेट कर रहे हैं कि नहीं हाँ Budget खराब होगा इसलिए पहले से शॉर्ट में है, और Budget खराब भी हुआ लेकिन ऑलरेडी मार्केट गिर चुका है, तो डेफिनेटली यहाँ से एक शॉर्ट कवरिंग आएगा क्योंकि इन लोग भी प्रॉफिट बुक करना स्टार्ट करेंगे। ये एक पॉइंट आ गया। और एक पॉइंट हो सकता है कि नहीं मार्केट यहाँ पे कैंडल बनाए, इन दिस पोजिशन कैंडल बनाए, हो सकता है मार्केट यहाँ से कल ही रिवर्सल आके मार्केट समवेयर अराउंड यहाँ पे दो दिन इस तरीके का कुछ कैंडल बना दे, दैट मीन्स पूरा रिवर्सल आ जाए। तो एक एक करके हम लोग पॉइंट डिस्कशन करते हैं। इमेजिन करो इस रेंज के आसपास इस तरीके का कोई कैंडल बनाता है, इस तरीके का कोई कैंडल बनाता है, या फिर इसी रेंज के आसपास कोई कैंडल बनाता है। अगर इमेजिन करो यहाँ से एक ब्रेकडाउन हुआ था 41,500 के नीचे, अगर ये 41,500 के नीचे कोई कैंडल दो कैंडल क्लोज करता है और ये लो को रेस्पेक्ट करता है तो मेरे लिए बेस्ट सिनेरियो हो जाएगा यहाँ पे, क्योंकि यहाँ से तीन दिन सेल अप आया, तीन चार दिन सेल अप आया, उसके बाद एक पुल बैक आया है, फर्स्ट पुल बैक में मैं सेल नहीं करता, और ये Budget के टाइम पे अगर यहाँ से कुछ सेल अप का अपॉर्चुनिटी मिल गया तो डेफिनेटली हम लोग नया लो देखने के लिए मिल सकता है, एक बड़ा टारगेट हम लोग प्लान कर सकते हैं। ये कब मैं प्लान करूंगा? जब दो दिन मार्केट यहाँ पे होल्ड करेगा। कि इससे क्या होगा, इमेजिन करो कि नहीं कंटिन्यूसली अगर सेलिंग आ रहा है फिर Budget के दिन सेल कर रहा हूँ तो डजेंट मेक एनी सेंस। तो बेटर है कि नहीं एक पॉज बनना चाहिए, यहाँ पे दो दिन बायर्स को ट्राई करना चाहिए और बायर्स का स्टॉप लॉस सारे सेम कैंडल के नीचे होगा या फिर स्विंग के नीचे होगा, तो यहाँ से जब मार्केट गिरेगा तो एक अच्छा इफेक्ट हो सकता है और स्टॉप लॉस जब हिट होंगे तो अच्छा टारगेट मिल सकता है। ये मेरे लिए सबसे बेस्ट एरिया है कि नहीं हाँ एक अच्छा हम लोगों को पॉज होगा, फिर से सेलिंग कंटिन्यू रहेगी, यह हम लोग का प्लान हो गया। अगर नीचे की तरफ बना रहा तो हम लोग प्लान कर सकते हैं ऊपर की तरफ। तो दो कंडीशन में हमको बेस्ट ट्रेड मिलने वाले हैं। अगर इस लेवल पे पॉज रहा फिर ब्रेकडाउन हुआ या फिर दो दिन सेल ऑफ आया, फिर रिवर्सल आया। लेकिन एक और कंडीशन हो सकता है, कल हो सकता है कि नहीं कुछ अच्छा हो जाए मार्केट के अंदर और मार्केट सीधा forty one thousand five hundred, six hundred इस लेवल के आसपास दो दिन के अंदर क्लोज कर दे। दो दिन के अंदर अगर इसके ऊपर निकल जाता है फिर हमारे पास और कोई लेवल नहीं बचता है ट्रेड करने के लिए। यहाँ पे रेजिस्टेंस है, यहाँ पे, अ, सपोर्ट है। सारे जितने लोग बड़े प्लेयर होंगे, ऑप्शन सेलर होंगे, उनको प्रीमियम बहुत अच्छे दिख रहे होंगे। अगर दो दिन में इमेजिन करो, दो दिन में ये रिवर्सल हो गया और समय अराउंड 41,500 के ऊपर क्लोजिंग देना स्टार्ट कर रहा है, तो बड़े प्लेयर के पास ऑप्शन प्रीमियम है, बहुत अच्छा है, तो उन लोग सारे स्ट्रैंगल बना के बैठ जाएंगे और मार्केट इसी रेंज के अंदर रहेगा, हमको कोई मोमेंटम नहीं मिलने वाला है। That means अगर दो दिन के अंदर बड़ा मूव आ जाता है, रिवर्सल आ जाता है, फिर मैं एक्सपेक्टेशन और नहीं है कि नहीं मार्केट और मूव करेगा। एक ट्रेंडिंग रहा, दो दिन छोटे-छोटे कैंडल बनाया, फिर ट्रेंडिंग आया, वेल एंड गुड। मार्केट यहाँ पे दो दिन नीचे, मतलब नीचे की तरफ ट्रेड किया, एक एक्सटेंड हो गया, शॉर्ट कवरिंग आया। ये दो कंडीशन में मैं ट्रेड प्लान करने वाला हूँ। I hope ये पॉइंट आपको समझ में आ गया होगा कौन से कंडीशन में मैं प्लान कर सकता हूँ। चलिए मैं आपको वीकली चार्ट्स के अंदर दिखाता हूँ, क्योंकि हर एक जगह के नहीं जब मार्केट हज़ार दो हज़ार पॉइंट गिर जाता है, लोग ये कि नहीं अरे, अ, अभी क्रैश हो जाएगा, ऊपर चला जाएगा, नीचे चला जाएगा, थोड़ा सा ऊपर जाता है अभी ऑल टाइम हाई चला जाएगा। ये सारे पॉइंट थोड़ा सा साइड में रखिए, क्योंकि मार्केट अभी 44,000 जा चुका है। पाँच सौ हज़ार पॉइंट मोमेंटम, एक डेढ़ परसेंट मोमेंटम, तीन परसेंट मोमेंटम अगर ना करे तो डेफिनेटली कुछ, मतलब इवेंट के डे पे अगर 2-3% मूव ना करे तो कब करेगा। तो 1-2% का मोमेंटम के लिए ज़्यादा फ-, फ़र्क नहीं पड़ेगा। लेकिन अभी हम लोग सेंटीमेंट समझते हैं वीकली चार्ट के हिसाब से किस तरीके से बन रहा है, which is most important. एक पॉइंट ध्यान में रखो, मार्केट यहाँ पे था, यहाँ पे गया, आप देख रहे होंगे किस तरीके से प्राइस एक्शन बनाया, ब्रेकआउट दिया, समवेयर अराउंड इस लेवल पे एक ब्रेकआउट आपको दिख रहा होगा। ब्रेकआउट देने के बाद ये स्लो एंड स्टडी यहाँ पे ऊपर गया और यहाँ पे थोड़ा सा साइडवेज गया था, उसके बाद एक ब्रेकडाउन क्रैक हुआ है नीचे की तरफ। तो इमीडिएट सपोर्ट कहाँ पे, 38,000 हमको इमीडिएट सपोर्ट दिख रहा है। फिर ये ट्रेंड लाइन है, उसके बाद यहाँ पे 36,000 एक सपोर्ट है, फिर ये ट्रेंड लाइन 34 है, उसके नीचे 32,000। That means आपको नहीं दिख रहा मार्केट जिस हिसाब से मूव किया है ऊपर की तरफ, नीचे की तरफ बहुत ज़्यादा सपोर्ट्स भी है। तो हमारे लिए अभी ये बोल देना है कि नहीं मार्केट क्रैश कर जाएगा, ये जस्टिफाई नहीं होगा। एक कंडीशन में हो सकता है। इमेजिन करो जनरली क्या होता है, जैसे अदानी ग्रुप के अंदर अभी न्यूज़ आ रहे हैं, इमेजिन करो कि नहीं उस स्टॉक के प्राइस अगर और नीचे आते हैं तो क्या होगा, जनरली, अ, जितने भी प्लेस्ड होंगे, क्योंकि आप भी जानते हो आपके Share अगर आप प्लेस्ड किए हो और आपका एम टू एम माइनस हो रहा है, नीचे जा रहा है, तो आपको ब्रोकर बार बार मैसेज करेगा कि नहीं इधर बंद करो या फिर फंड ऐड करो। तो अगर वो कंडीशन बनता है कि नहीं, इमेजिन करो कि नहीं प्लेस Share के नीचे प्राइस जाना स्टार्ट हो गया है, तो डेफिनेटली, अ, बैंक वाले पहले मांगेंगे पैसे, अगर नहीं मिलता है तो उन लोग सेल करना स्टार्ट करेंगे। अगर वो सेल करना स्टार्ट करते हैं, अगर एक डोमिनो इफेक्ट आता है जो कि वैल्यूएशन मतलब होता है ना एक ओवर वैल्यूड प्राइस तो था लेकिन उसके नीचे भी आना स्टार्ट कर दिया, लेकिन ये इफेक्ट्स के कारण अगर सेल करना स्टार्ट कर दिया, फिर धीरे धीरे ये फिर रिटेल हो गया, फिर बड़े इन्वेस्टर हो गया, अगर ये सेल करना स्टार्ट करते हैं फिर एक इफेक्ट अगर आया तो फिर डेफिनेटली ये और तेज़ी से नीचे भी आ सकता है। तो मैं ये नहीं बोल रहा हूँ कि उसका वैल्यूएशन पूरा जीरो है और नीचे आ जाएगा एंड ऑल, लेकिन आपको ये थोड़ा सा माइंड में रखना पड़ेगा अगर न्यूज आता है तो क्या हो सकता है। तो हम ऐसे भी सेलिंग के लिए प्लान में है, लेकिन सेलिंग के लिए मैं आपको ये बोला हमारे लिए आप बस प्रे कीजिए कि नहीं Monday Tuesday Monday gap up खुल जाए, मार्केट ऊपर सस्टेन कर जाए, ट्यूसडे भी ऊपर हो जाए, सो that क्या होगा ना बायर को एक एटलीस्ट चांस मिलेगा कि नहीं हाँ अपना पोजीशन बनाए या फिर होल्ड करे मार्केट। फिर जब उसके नीचे आएगा हम लोग ट्रेड करेंगे, जैसे हम लोग डिस्कस कर लिए थे, क्योंकि सेलर आए, तीन दिन सेल ऑफ आया, फिर उसके बाद रिकवर हुआ, फिर एक सेलिंग आया। इस तरीके का मार्केट ज़्यादा मैं प्रेफर करता हूँ, तो आपको एक अच्छा मार्केट मिल सकता है। अभी अगर वीकली चार्ट्स के हिसाब से हम लोग देख रहे होंगे यहाँ पे तो डेफिनेटली थर्टी एट थाउजेंड आपको दिख रहा है। That means पहला अगर यहाँ से मार्केट नीचे आता है समवेयर अराउंड thirty eight thousand five hundred के आसपास हमारा टारगेट हो जाएगा, Budget के आसपास ये आ सकता है। That means somewhere around हज़ार पंद्रह सौ पॉइंट या दो हज़ार पॉइंट के आसपास अभी भी हम लोग को यहाँ पे स्पेस दिख रहा है। तो अभी दो दिन के अंदर हमको समझ में आ जाएगा मार्केट क्या थोड़ा सा गैप अप खुल के होल्ड कर रहा है, अगर खुल रहा है तो ठीक है, अगर गैप डाउन खुल जाए तो चांसेस आर वेरी हाई कि नहीं ये रिवर्सल कर जाएगा Budget के दिन, ये हम लोग को पहला हिंट मिल जाएगा। और सेकंड थिंग, अगर लॉन्ग टर्म में देखेंगे यहाँ पे एक ब्रेकआउट हुआ था, आपको दिख रहा होगा प्राइस लो एंड स्टडी यहाँ पे गया, यहाँ पे एक ब्रेकआउट हुआ है और ब्रेकआउट के हिसाब से ऊपर ट्रेड भी किया और उसके बाद ये फेल्योर हुआ है ड्यू टू न्यूज हो गया या एक करेक्शन पेंडिंग था, जो भी आप बोल सकते हो, यहाँ पे एक नीचे की तरफ ब्रेकडाउन नीचे की तरफ हुआ है। इसका टारगेट अभी मिला नहीं है। थर्टी फोर थाउजेंड अगर हम लोग यहाँ से देखेंगे, इसका नेकलाइन देखेंगे, इसका टारगेट अभी भी आया नहीं है। अगर ये टारगेट आ गया होता तो मैं थोड़ा सा और एग्रेसिव होता है कि नहीं टारगेट भी अचीव हो चुका है तो हम लोग को बहुत बड़ा यहाँ पे सेल ऑफ आ सकता है, लेकिन ये टारगेट भी अचीव नहीं हुआ है। तो that means कहीं ना कहीं जो प्रीवियस टाइम पे यहाँ पे रेजिस्टेंस क्रिएट करते थे इसी लेवल के आसपास कहीं पे मार्केट को एक्चुअली जनरली रुक जाना चाहिए, लेकिन तब तक भी अगर आता है तो भी हमको बहुत अच्छा प्रॉफिट मिलेगा। लेट it come, अगर इस लेवल पे आता है और कुछ यहाँ पे प्राइस एक्शन इमेजिन करो हमको इस तरीके का कुछ कैंडल बनाता है, जैसे हम लोग उस टाइम पे मैंने आपको बताया था कि नहीं ये वेट कर रहा है, अगर ब्रेकआउट देगा तो ट्रेंडिंग मिलेगा। सिमिलर हम लोग यहाँ से फिर एक्यूमुलेट करने का प्लान कर सकते हैं। अगर इमेजिन करो कि नहीं जिस तरीके से ये सेल ऑफ आ रहा है, स्टॉक जनरली क्या होता है अगर सेलिंग बहुत तेज़ी से आ रहा है तो उसको रिकवर करने के लिए बहुत टाइम लगता है, तो हो सकता है एक दो साल इसी लेवल पे बना रहे, तो ये लेवल सारे आपको एक्यूमुलेशन जोन हो जाएंगे, फिर हम लोग ट्रेड करेंगे। तो ये वीडियो स्पेशली हम लोग आने वाले टाइम में बताऊंगा कि नहीं अगर क्रैश होता है या नीचे आता है तो कहाँ पे हम लोग एक्यूमुलेट करना चाहिए, लेकिन इन this video हम लोग Budget के लिए डिस्कशन कर रहे हैं, तो ये एक अच्छा स्पेस हो सकता है। यहाँ तक मार्केट आने के बाद टर्न अराउंड हो सकता है या फिर इतना तक भी आता है तो हम लोग को अच्छा खासा प्रॉफिट हो सकता है। I hope ये पॉइंट सारे आपको समझ में आ गया होगा। चलिए मैं आपको समराइज कर लेता हूँ। फर्स्ट थिंग आप देखे होंगे बारह बजे से पहले कुछ ज़्यादा खास मोमेंटम आता नहीं है, तो it's always better short sell करके रखेंगे बारह बजे तक, सौ डेढ़ सौ रुपये का हम लोग का रिस्क रहेगा एंड उसके बाद हम लोग का टारगेट भी उतना रहेगा शॉर्ट सेल के अंदर। एंड उसके बाद बारह बजे का जो इलेवन फोर्टी फाइव से लेकर बारह बजे का जो कैंडल रहेगा वो ब्रेकआउट होने के बाद हम लोग ट्रेड करेंगे या ब्रेकडाउन होने के बाद ट्रेड करेंगे। And profit and loss depend on the candle. अगर कैंडल लेंथ मोर देन 200 पॉइंट का, अगर इमेजिन करो 1145 से 12 का कैंडल 200 पॉइंट का बन गया, तो वहाँ पे आप लोग 200 पॉइंट का एसएल नहीं डाल सकते। बेटर है सौ डेढ़ सौ पॉइंट का एसएल रखना, 200 से 300 पॉइंट का आप लोगों का प्लान होना चाहिए। ये मत सोच लेना कि नहीं इसी दिन आपको पूरा जैकपॉट लग जाएगा। जैकपॉट तभी लगते हैं मार्केट के अंदर, मिरेकल तभी होता है जब आप पाँच दस साल मार्केट को दोगे, मार्केट से सीखोगे, फिर एक दिन आएगा मार्केट आपको रिवॉर्ड देगा और वो आप लोगों के लिए एक मिरेकल डे रहेगा। I hope ये पॉइंट आपको समझ में आ रहा होगा। तो एफर्ट्स एवरी डे डालते रहो तो एक दिन आपको फिर वो जैकपॉट मिलेगा। लेकिन कल सुबह उठ के आओगे हाँ Budget में मैंने प्लान कर लिया है, मैं ट्रेड ले रहा हूँ, दो सौ तीन सौ पॉइंट मिल भी जाएगा, तीन दिन के बाद फिर आपको उसको लॉसेस में कन्वर्ट कर दोगे। It's always better plan के साथ चलो, दो सौ तीन सौ पॉइंट आपका टारगेट होना चाहिए, मिल गया ठीक है, उसके बाद फिर एक्सपायरी के लिए प्लान करेंगे, मैं वीडियो बनाऊंगा। ये बारह बजे का हो गया एंड माइंडसेट पहले से हम लोग का रेडी हो जाएगा। अगर ये ऊपर की तरफ जा रहा है एंड बिलो 41,500 के नीचे दो दिन अगर क्लोज कर रहा है तो हम लोग यहाँ पे टॉप से कहीं पे इसी लेवल के आसपास से अगर सेलिंग अपॉर्चुनिटी मिलता है या फिर ये कंडीशन फुलफिल होता है, हम लोग सेलिंग के लिए प्लान करेंगे। That means बारह बजे के आसपास अगर ब्रेकडाउन हो रहा है हम लोग सेलिंग के लिए प्लान करेंगे। अगर ये दो दिन और सेल ऑफ आ जाता है which is a good sign, अगर सेल ऑफ आता है और तेजी से नीचे की तरफ दो दिन और बनता है तो फिर हम लोग एक रिवर्सल के लिए प्लान कर सकते हैं ऑन एक्सपायरी और इन Budget डे हो गया या फिर एक्सपायरी डे पे। अ, अगर ये दो दिन आता है तो नियर टू एक्सपायरी या Budget डे में आपको जिस दिन वीडियो बनाऊंगा एनालिसिस का तब आपको समझ में आ जाएगा प्लान ऑफ एक्शन क्या होना चाहिए। क्योंकि अगर आप देखोगे सिंपल, अगर मैं आपको बताऊं, यहाँ पे देखो तीन दिन सेल ऑफ आया, रिवर्सल आ गया, तो जनरली ये होता है। अ, यहाँ पे भी अगर देखोगे सात सेलिंग तीन चार दिन आया, एक अच्छा खासा रिवर्सल आया। सिमिलर अगर आपको करंट स्टेज पे अगर मार्केट और तेजी से नीचे गिरता है तो वेल एंड गुड, आप मिस हुए well and good, buyer seller दोनों को अपॉर्चुनिटी मिलता है, क्योंकि ये सारे लोग प्रॉफिट भी तो बुक करेंगे। अगर मार्केट और तेजी से नीचे गिरता है, जिस तरीके से यहाँ पे एक रिवर्सल आया था तो यहाँ से एक रिवर्सल भी आ सकता है। अगर दो दिन ऊपर की तरफ चला जाता है, फर्स्ट पुल बैक में हम लोग एग्रेसिव बाई नहीं करते, हम लोग चाहते थे मार्केट गैप अप खुले और ऊपर की तरफ जाए, so that near to, uh, Budget या फिर एक्सपायरी के दिन अगर कुछ बैड न्यूज आता है या थोड़ा सा भी, uh, फेवरेबल Budget नहीं आता है तो फिर ये सेलिंग की तरफ जा सकता है। I hope ये पॉइंट आपको समझ में आ गया होगा किस तरीके से एज ए ट्रेडर आप लोग प्लान कर सकते हो। वीडियो चला तो लाइक एंड शेयर कमेंट्स। अभी के लिए इतना ही, thank you.